एक जंगली सुवर एक पेड़ के तने से घिस घिस कर अपने दाब नुकेले कर रहा था एक लोमड़ी ने उसे देखा तो सोचने लगी कि जब इसके सामने लड़ने के लिए कोई भी नहीं है तो यह मूर्ख जानवर को नड़ाई की तयारी कर रहा है वह सुवर के पास गई और पूझने लगी दोस्त तुम अपने दाब नुकेले क्यों कर रहे हो आसपास देखो जरा या कोई सिकारी या खतरनाज जानवर है अरे यहाँ तो किसी तरह का खतरा ही नहीं है मेरे हिसाब से तुम बेकार में ही मेनत कर रहे हो सुवर ने उसकी और देखा और अराम से जवाब दिया अरे मेरे दोस्त खतरा बता कर नहीं आता है वह तो अचानक ही आ जाता है जब खतरा आएगा तो मुझे बात नुकेले करने का समय नहीं मिलेगा तुम तो जानती ही हो जब लगाई कभी गुल बच जाये तो तलवारों के धानों के लिए करने का समय नहीं मिलता है दोस्तों अगर वीडियो चले लेगे तो वीडियो को लाइक करके चनल को सिस्क्राइब जरूर कर लेना